देखिए ओवरऑल स्ट्रक्चर मीर अगर देखा जाए तो ये स्टॉक का नीचे की ओर ही चल रहा है और करीबन कोई भी रिलीफ रैली नहीं देखी गई है। और ये जो ट्रेंड नीचे का है ये करीबन लास्ट एक साल हो चुका है। इसने हाई बनाया था डेढ़ सौ के आसपास, उसके बाद अभी करीबन तिरपन के आसपास आ चुका है। तो राय यही होगी कि यहाँ से कोई भी पुल बैक अगर इन्हें मिलता है तो डेफिनेटली एग्जिट कर जाना चाहिए। और अगर ये इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो लार्ज कैप में फिलहाल ऐसे मार्केट में लार्ज कैप में बने रह सकते हैं। जो Stocks चुनना होगा इन्हें एशियन पेंट्स है या अशोक लेलैंड है, जो आउट परफॉर्मिंग Stocks है और थोड़ा डिफेंसिव है, उसमें से चुनना होगा, बल्कि इससे बाहर आ जाने की राय होगी।
All right, exit on rally.
Share.
All right, और लंबी अवधि के लिए आपने यहाँ निवेश किया है पंकज?
तो अभी मुझे क्या नहीं, short term ma'am.
Short term के लिए, ठीक है।
हाँ जी मैम, इसके साथ एक बैंक ऑफ बड़ौदा भी ले रखा है वन फोर्टी में, वो पंद्रह सौ।
ऑल राइट, ओके, यहाँ पर भी शॉर्ट टर्म का नजरिया है
हाँ जी, हाँ जी, पंद्रह सौ शेयर लिए हैं उसमें।
140 के भाव पर, ठीक है।
हाँ जी
दोनों पर आपको राय दिलवा देते हैं। Ashish जी बिल्कुल, आपका फोन नहीं काटा जाएगा।
मैम, फोन मत काटना प्लीज।
Ashish, दो शेयर्स हैं इनके पास, आइडिया सेल्युलर पाँच सौ शेयर्स हैं इनके पास 110 के भाव पर, और बैंक ऑफ बड़ौदा 140 के भाव पर इन्होंने खरीदे हुए हैं 1500 शेयर्स। क्या सलाह होगी आपकी, शॉर्ट टर्म के नजरिए से यहाँ पर निवेशित रहना चाहते हैं?
देखिए साक्षी, अगर शॉर्ट टर्म में इन, इन्होंने निवेश किया है तो इन्हें स्टॉप लॉस के साथ काम करना बहुत महत्वपूर्ण होगा। और दूसरा कारण ये भी है कि अगर आप आइडिया का स्ट्रक्चर देखें, ओवरऑल 205 पे एक हाई बनाया था, उसके बाद से ये चलता हुआ करीबन सौ रुपए के आसपास आ चुका है। अभी 50% का करेक्शन हो चुका है, लेकिन लो कहाँ बनना है अभी तक कंफर्म नहीं है। तो फिलहाल इसने करीबन 97 के आसपास एक लो बना के बाउंस बैक दिया, तो 97 का स्टॉप लॉस लेके रखिए। और अगर ये स्टॉक करीबन 112, 113 का आंकड़ा पार करके क्लोज होता है ऊपर में, तभी करीबन 125 के आसपास का मूव देखा जा सकता है। ज्यादा उम्मीद नहीं रखनी चाहिए इन्हें, एक स्टॉप लॉस के साथ ही काम करना चाहिए, फिलहाल होल्ड करके रखिए। और दूसरा, दूसरा जो स्टॉक है bank of Baroda, PSU banks में हमने देखा है काफी पेन है। ओवरऑल जो सेक्टर देखा जाए तो काफी डाउन ट्रेंड में है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने भी करीबन 110 के आसपास एक लो बनाया, वहां से कुछ पॉजिटिव रुझान बनता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन ये स्टॉक ज्यादातर जब फॉल आता है और राइज आता है तो एक कंसोलिडेशन देखा जा सकता है, जिसके पहले ट्रेंड इमर्ज नहीं हो पाएगा, तो एक कंसोलिडेशन में रह सकता है, एक साइडवेज डायरेक्शन में रह सकता है। ऐसे में इन्हें एक स्टॉप लॉस जो लगा के रखना होगा 110 का होगा, थोड़ा दूर है लेकिन इतना स्टॉप लॉस इन्हें रखना ही होगा। और ऊपर में एक सौ, वन फोर्टी नाइन का लेवल अगर पार करता है तब भी जाके कोई पॉजिटिव रुझान बन पाएगा इस स्टॉक में।
जी बिल्कुल। चलिए इस बीच हमारे साथ अब हमारे अगले दर्शक जुड़े हैं, उनसे बात करते हैं। आगरा से अतुल हैं हमारे साथ अपना सवाल लेकर। अतुल बोलिए, क्या है सवाल आपका?
हेलो।
अतुल पूछिए अपना सवाल।
हाँ सर, मेरे पास लुपिन है हंड्रेड शेयर 2025 के और दूसरा एक एसबीआई है 500 शेयर तीन सौ पाँच रुपए के।
ओके। हम्म ओके।
एसबीआई में टू फोर्टी पे भी आपके यहाँ से मेरे को रिकमेंड मिली थी कि टू फोर्टी में भी और एक्यूमुलेट किए थे मैंने। अब क्या और भी करने चाहिए एवरेजिंग?
हम्म नहीं देखिए, अब ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए कॉल आपको दी गई होगी Zee Business पर, लेकिन Ashish, अब 305 की इनकी खरीद है, he sounds like a long term investor SBI पे, आ, तो क्या एक्यूमुलेट करें इन लेवल्स पे? एंड सेकेंडली ल्यूपिन जो कि इन्होंने 2025 में लिया है, इस पर क्या सलाह होगी आपकी?
देखिए मिहिर, जैसे कि अभी पीएसयू बैंक्स पे हमने बात की कि ओवरऑल स्ट्रक्चर फिलहाल नीचे का है। बैंक पीएसयू बैंक्स पे ओवरऑल सभी सभी बैंक्स पे दबाव बना हुआ है, आ, लेकिन ये लेवल पे एग्जिट तो नहीं करना चाहिए इन्हें। और यहाँ पर एक स्टॉप लॉस जो लगा के रखना होगा करीबन 140 का है। ये स्टॉक में मोमेंटम नीचे की ओर कुछ कम होता हुआ नजर आ रहा है, तो पॉसिबिलिटी है कि यहाँ से हमें थोड़ा साइडवेज टू पॉजिटिव एक्शन देखा जा सकता है। तो फिलहाल होल्ड करके रखिए इस स्टॉक के अंदर। और दूसरा जो लुपिन का स्टॉक है उसमें भी देखा जाए तो एक बड़ी रेंज में चल रहा है। ऊपर एक जो पीक बनाया था 2150 के आसपास का, और नीचे का जो बहुत ही महत्वपूर्ण सपोर्ट है वो 1600 का। 1600 के लेवल पे करीबन तीन से चार बार आके ये बाउंस बैक हुआ है, तो इसे डेफिनेटली होल्ड करना चाहिए। आ, लेकिन जो बड़ा ट्रेंड इमर्ज होने के लिए इससे प्रीवियस हाई जो है 2100, 2150 का पार करना महत्वपूर्ण होगा, और नीचे में जो स्टॉप लॉस इन्हें बनाए रखना होगा वो 1600 का है। एक रेंज में रह सकता है थोड़े टाइम के लिए, तीन से छह महीने के लिए। अगर इनका होराइजन एक साल का है तो डेफिनेटली बने रहना चाहिए इन्हें।
ऑल राइट, बने रहने की यहाँ पर आपको सलाह दी गई है। इसी बीच भोपाल से बताइए कि शुगर स्पेस अभी आपको टेक्निकली किस तरीके का लग रहा है, क्या आपके रडार पर कोई इनमें से शेयर्स हैं?
देखिए साक्षी, शुगर स्पेस में देखा जाए तो सब Stocks काफी आउट परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। अगर इसमें से आउट परफॉर्मिंग देखा जाए तो बलरामपुर चीनी एक ऐसा स्टॉक है जिसने काफी टाइम के बाद में एक अच्छा प्रदर्शन दिखाया है और करीबन चालीस रुपए के आसपास एक लो बनाया था, वहां से काफी अच्छा बाउंस बैक आया 95 के आसपास, वहां से थोड़ा करेक्ट हो रहा है। तो एक स्ट्रक्चर जो बोलते हैं हायर हाई हायर लो का वो बना हुआ है, अपवर्ड स्लोपिंग चैनल में चल रहा है, तो उससे ट्रेंड जो दर्शाता है वो पॉजिटिव ट्रेंड है। तो बलरामपुर चीनी में निवेश किया जा सकता है, लेकिन न्यूज ड्रिवन है तो थोड़ा स्टॉप लॉस के साथ काम करना होगा। नीचे में जो पैंसठ रुपया है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस है, और ऊपर में 95 का आंकड़ा अगर क्रॉस करता है तो ट्रेंड पॉजिटिव कंटिन्यू रह सकता है।
जी बिल्कुल। सुधीर हैं, नमस्कार सुधीर।
हाँ नमस्कार मैम।
जी
सबसे पहले तो मैं आपके चैनल को धन्यवाद देना चाहूँगा क्योंकि मैम आपने बी एच ई एल को वन थर्टी सेवन पे मेरे को एग्जिट करने के लिए बोला था, मैं एग्जिट हो गया था उस समय।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बताइए आज कौन से शेयर के बारे में जानना चाहेंगे?
और ma'am right now I am holding Vedanta at the rate of sixty two, six thousand shares ma'am.
hmm, All right.
और मेरा टाइम और रीजन है मैम एक महीने का ट्रेडिंग के लिए बेसिकली मैंने इसको लिया है, तो इस पर क्या सलाह रहेगी आपकी?
हम्म, चलिए ये अच्छा है कि आप यहाँ पर प्रॉफिट बना रहे हैं। बहुत लोग यहाँ पर काफी स्टक हैं वेदांता और अदर मेटल Stocks में। आपको राय दिलवा देते हैं। Ashish, क्या सलाह होगी? 62 के भाव पर 6000 शेयर्स हैं इनके पास वेदांता के।
देखिए साक्षी, पहले तो इन्होंने काफी अच्छे लेवल पे खरीदी की है और इतना ऐसे मार्केट में अगर प्रॉफिट में कोई स्टॉक है तो डेफिनेटली काफी अनकॉमन है ये चीज देखना। और फिलहाल ये स्टॉक में अगर देखा जाए तो एक कंसोलिडेशन चल रहा है, ओवरऑल ट्रेंड साइडवेज का है, कोई ट्रेंड नहीं है फिलहाल। तो इसमें एक इन्हें स्टॉप लॉस लगा के रखना होगा, जो इनकी कॉस्ट है वहीं पे एक स्टॉप लगा के रखिए, तो अगर ये स्टॉक नीचे आता है तो एटलीस्ट इन्हें लॉस नहीं होगा। कैपिटल प्रिजर्वेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ऐसे मार्केट में, और ऊपर में ज्यादा जाने की गुंजाइश नहीं है। 90 के आसपास अगर ये स्टॉक जाता है तो वहां पर प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर जाना होगा। एक स्टॉप लॉस के साथ काम करिए, कॉस्ट पे स्टॉप रखिए तो इन्हें लॉस नहीं होगा डेफिनेटली।
हम्म, बिल्कुल, चलिए
Share of uh, 200 quantities at the rate of 28.75 for the purpose of trading only.
hmm Okay, trading purpose की तरफ से आपने ये लिया है, ठीक है। आशीष, क्या सलाह होगी? मोरपन लैब्स पर 28.75 के भाव पर उन्होंने लिया है और अभी 28.40 पर ट्रेड कर रहा है।
देखिए साक्षी, इनके कॉस्ट के काफी पास में ही है ये स्टॉक और ये ट्रेडिंग के नजरिए से कर रहे हैं तो ऊपर में एक रिट्रेसमेंट देखा जा सकता है जो 61.8% के आसपास आ सकता है, जिसका टारगेट लेवल करीबन 30 के आसपास होगा और स्टॉप लॉस जो इन्हें लगा के रखना होगा वो करीबन 25 का एक लगा के रखना होगा। तो इसमें यहाँ से गुंजाइश जो है शॉर्ट टर्म के नजरिए से बता रहा हूं, अगर गुंजाइश जो है वो 30 के आसपास पार्शियल प्रॉफिट बुक करिए और रिमेनिंग फिर ट्रेल करते रहिए और स्टॉप लॉस अभी एग्जिस्टिंग पोजीशन के लिए 25 के आसपास का लगा के रखिए।
हम्म, बिल्कुल, चलिए इस बीच
सोचा है कि आप लंबे समय के लिए निवेशित रहना चाहते हैं या फिर शॉर्ट टर्म का ही नजरिया है?
तीन चार महीने के लिए मैम।
तीन चार महीने के लिए, ठीक है। आपको राय दिलवा देते हैं। आशीष, क्या सलाह होगी? पीएनबी पर 71.20 के भाव पर लिया है, कुछ पैसों का यहाँ पर इनको प्रॉफिट जरूर हो रहा है यहाँ पर, बट जो लार्जर कंसर्न्स अभी भी हैं, जिस तरीके से विलफुल डिफॉल्टर्स की लिस्ट भी आज डिक्लेयर की है, 11,000 करोड़ का बकाया भी है बैंक के ऊपर इन डिफॉल्टर्स का। किस तरीके से अब इनको स्ट्रैटेजी यहाँ पर बनानी चाहिए, क्या निकलने की सलाह होगी यहाँ पर?
हाँ देखिए, मैं एग्जिट की ही राय दूंगा क्योंकि ओवरऑल अभी तक इस स्पेस में पॉजिटिव रुझान नहीं देखा गया है और जब तक हम एक बाउंस बैक नहीं देखते और अच्छा खासा मूवमेंट अपसाइड नहीं आता है तो डेफिनेटली इस स्पेस को अवॉइड करना चाहिए। अभी जो लो बन रहे हैं वो लो अगर 120 पे जब ये स्टॉक था तभी भी लोगों ने लगा कि ये एक कम वैल्यू पे है, अभी करीबन 70 पे आ गया है, फिर भी लग रहा है, तो हमें नहीं पता कि लो कहां तक जा सकता है, इसलिए इस, इन Stocks को अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा अगर इन्हें निवेश ही करना है बैंक्स में तो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में जैसे एचडीएफसी बैंक है या इंडसइंड बैंक है वो प्रॉमिसिंग लगता है, तो उन बैंक्स में निवेश करिए। पीएसयू को अब फिलहाल अवॉइड करना चाहिए।
इस बीच
में देखा जाए तो यहाँ से डेफिनेटली पॉजिटिव रुझान देखा जा सकता है और जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो करीबन 110 के आसपास का है। तो इस स्टॉक में डेफिनेटली इन्हें यहाँ पर निवेश किया जा सकता है। एक स्टॉप के साथ काम करना हो क्योंकि ओवरऑल मार्केट का मूवमेंट हम देख रहे हैं और ऊपर में करीबन 150 से 160 की जाने की गुंजाइश डेफिनेटली लगती है इस स्टॉक के अंदर।
हम्म, बिल्कुल। चलिए एक ब्रेक ले लेते हैं, जल्द से लौट।
इन्होंने लिया था नाइन्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसे में और बायोकॉन इन्होंने लिया था फोर नाइन्टी एट में। क्या सलाह है?
देखिए मीर, डीएलएफ जो स्पेस से बिलोंग करता है, ओवरऑल हमने देखा है कि रियल एस्टेट स्पेस में और इंफ्रा स्पेस, ये दोनों ही स्पेस में काफी दबाव बना हुआ है और कोई पॉजिटिव रुझान नहीं देखा गया है। तो डीएलएफ से तो राय यही होगी कि इन्हें कोई भी थोड़ा भी पुल बैक अगर ऊपर में मिलता है तो बाहर निकल जाना चाहिए, क्योंकि ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। ये 2008 से एक करेक्शन में चल रहा है और अभी तक वो करेक्शन बरकरार है, तो ऐसे स्टॉक के बाहर आ जाना चाहिए डेफिनेटली। और बायोकॉन अगर देखा जाए तो बायोकॉन ने काफी रेंज में चल रहा है, ऊपर में करीबन हाई बनाया था 550 के आसपास और लो करीबन 400 के आसपास बनाया था, तो बायोकॉन में ये बने रह सकते हैं। नीचे में एक स्टॉप जो लगा के रखना होगा 420 का, जहां पे एक पिवॉट लो बना, वहां से ऊपर का ट्रेंड वापस शुरू हुआ था, तो वहां पर एक ये बने रह सकते, लेकिन ज्यादा उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। ऊपर में करीबन अगर 520 का आंकड़ा मिलता है तो वहां पर प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर जाना चाहिए।
जी बिल्कुल, तो hold on to Biocon and exit from DLF. ये।